Teenagers और pornography क्या समझना चाहिए? आज के digital समय में pornography एक ऐसी चीज बन गई है जो हर जगह मौजूद है। इंटरनेट पर अलग अलग तरह के पोर्नोग्राफिक कंटेंट का असर सभी एज ग्रुप्स पर है, लेकिन teenagers पर इसका असर सबसे ज्यादा होता है। यह समस्या है जिसे समझना और discuss करना जरूरी है। इस article में हम देखेंगे कि teenagers को pornography के बारे में क्या समझना चाहिए और इसके क्या क्या असर होते हैं। यन पहला exposure और उसका असर। Teenagers का पहला exposure अक्सर बहुत सिग्निफिकेंट होता है। जब वो पहली बार pornography देखते हैं तो ये उनके लिए एक क्यूरियोसिटी का विषय बन जाता है। अक्सर यह उन्हें अपने दोस्तों से या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर मिलता है। यह पहला एक्सपीरियंस उनकी सोच और sexual understanding को काफी हद तक prabhavit karta है। Teenagers अक्सर सोचते हैं कि जो कुछ उन्होंने देखा वही असली दुनिया का सच है। इस वजह से उनकी expectations और परसेप्शंस डिस्टॉर्टेड हो जाती हैं, जो उनके लिए समस्या का कारण बन सकती हैं। टू गलत धारणाएं और expectations. Pornography अक्सर अनरियलिस्टिक सिचुएशंस और सेक्सुअल एक्ट्स को दिखाता है। यह धारणा बना देता है कि सेक्स का असली मकसद सिर्फ प्लेजर है, जबकि असल में ये emotional connection भी होता है। यह समझना जरूरी है कि असली सेक्सुअल एक्सपीरियंसेस अलग होते हैं, जो सिर्फ फिजिकल प्लेजर तक सीमित नहीं होते। Teenagers के लिए ये बात समझना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ये उनकी सेक्सुअल एजुकेशन का एक पार्ट होना चाहिए। अगर वो ये नहीं समझते तो उन्हें असली relationships में डिसअपॉइंटमेंट और फ्रस्ट्रेशन का सामना करना पड़ सकता है। Three emotional impact. Teenagers जो pornography देखते हैं उनका emotional health भी prabhavit होता है। Pornography देखने पर दिमाग में डोपामीन रिलीज होता है, जो उन्हें खुशी और एक्साइटमेंट का अनुभव कराता है। लेकिन अगर यह उनका एडिक्शन बन जाता है तो यह उनकी डेली लाइफ और relationships को खतरनाक prabhavit karta है। इस एडिक्शन के चक्कर में उन्हें असली जिंदगी में इमोशनल सेटिस्फैक्शन और intimacy की कमी महसूस होती है। इस तरह उन्हें अपनी फीलिंग्स को समझने में कठिनाई होती है और ये उनकी mentalhealth के लिए खतरनाक हो सकता है। फोर social skills पर असर। Teenagers जो pornography पर निर्भर होते हैं उनकी social skills पर भी असर पड़ता है। जब वो porn देखते हैं तो उन्हें लगता है कि उनकी सेक्सुअल फैंटेसीज को आसानी से पूरा किया जा सकता है। ये उन्हें असली लाइफ relationships को समझने और उनमें एंगेज होने से दूर ले जाता है। अक्सर वो दोस्तों या रोमांटिक पार्टनर्स के साथ समय बिताने की जगह porn देखने में समय गुजारते हैं। ये उनकी फ्रेंडशिप्स और relationships को prabhavit karta है, क्योंकि वो असली कनेक्शंस नहीं बना। पटी फाइव क्या pornography से एडिक्शन हो सकता है? Teenagers के लिए pornography addiction एक सीरियस कंसर्न है। जब ये एक रेगुलर हैबिट बन जाता है तो ये उनकी डेली लाइफ को खतरनाक तरीके से prabhavit कर सकता है। अगर कोई टीनेजर बार बार porn देख रहा है तो ये उनके लिए एक नॉर्मल एक्टिविटी बन जाता है। इस वजह से उनकी सेक्सुअल डेवलपमेंट रुक सकती है और उनका सेल्फ एस्टीम भी गिर सकता है। आखिरकार उन्हें यह लगने लगता है कि वो किसी तरह की सेटिस्फैक्शन नहीं पा रहे हैं, जो उनके mentalhealth को और भी खराब कर सकता है। चेक बचने के तरीके। Teenagers और पेरेंट्स दोनों को समझना जरूरी है कि pornography से बचने के कुछ इफेक्टिव तरीके हैं। ईज संवाद कीजिए। अपने पेरेंट्स या गार्डियन से इस विषय पर खुलकर बात करना बहुत जरूरी है। पेरेंट्स को भी ओपन और नॉन जजमेंटल होना चाहिए।
ताकि बच्चे अपने डाउट्स शेयर कर सकें। इससे उन्हें इमोशनल सपोर्ट मिलता है। वह एजुकेट योरसेल्फ। Teenagers को यह सीखना चाहिए कि porn क्या है और इसका असल असर क्या है। स्कूल और कॉलेजेस में Sex Education को लेकर वर्कशॉप्स और सेशंस होने चाहिए, जहां ये सब टॉपिक्स डिस्कस हो सकें। इससे उन्हें अपने डाउट्स क्लियर करने और सही इंफॉर्मेशन प्राप्त करने का मौका मिलेगा। थ्री, healthy relationships का महत्व। Teenagers को healthy relationships और इंटीमेसी का महत्व समझना चाहिए। उन्हें यह सीखना चाहिए कि असली कनेक्शन क्या होता है और ये कहाँ से शुरू होता है। ऐसी relationships जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट और अंडरस्टैंडिंग पर बेस्ड होती हैं, उन्हें समझना और प्रमोट करना चाहिए। चो mindfulness practices, मेडिटेशन और mindfulness practices से भी teenagers को अपने emotional health पर काम करने में मदद मिल सकती है। यह उन्हें समझने में मदद करेगा कि उनकी फीलिंग्स क्या हैं और उन्हें कैसे हैंडल करना है। Limit exposure. अगर आपको लगता है कि आप porn देख रहे हैं तो इस exposure को limit करना जरूरी है। इंटरनेट पर फिल्टर्स का यूज कर सकते हैं या फिर अपने स्क्रीन टाइम को मैनेज कर सकते हैं। ये स्टेप्स उन्हें हेल्थी digital हैबिट्स डेवलप करने में मदद कर सकते हैं।